दोनों टीमों ने काफ़ी तेज़ी से पकड़ी है अपनी रफ्तार। अब कौन जाएगा पार जब भिड़ेंगे केकेआर और आरआर। मैच का प्रीव्यू करने के लिए ESPNcricinfo time out Hindi में हमारे साथ जुड़ रहे हैं वसीम जाफ़र। सर, उम्मीद की थी कि जब एक महीना, तकरीबन एक महीना हो गया है सीज़न का, कि ये दोनों टीम्स अपने आप को पॉइंट्स टेबल में सबसे ऊपर पाएँगे?
आ, जी नहीं, मुझे लगता है कि यूजुअल जो नाम्स थे वो सी एस के में भी मुंबई थे। आ, उसके अलावा ऑब्वियसली गुजरात के थोड़े से क्वेश्चन मार्क थे, बट के के आर ने कमाल का cricket खेला है टू बी ऑनेस्ट। जिस तरह से उनकी टीम उभर कर आ रही है, जो कॉम्बिनेशन उनका दिख रहा है, बहुत बैलेंस टीम लग रही है और मल्टीपल परफॉर्मेंस है, जो मल्टीपल लोगों ने मैच जिताए हैं, कंट्रीब्यूशन किया है। बट सेइंग that Shreyasiyer का वैसे फॉर्म नहीं आया अब तक, Rinku Singh अब तक वैसे नज़र नहीं आए, तो ये थोड़े और स्केरी साइंस है दूसरी टीमों के लिए। और आरआर की अगर बात करें तो आरआर जनरली उस तरह की टीम है कि जो करती है परफॉर्मेंस अच्छा, इवन दो लास्ट सीजन थोड़ा सा सेकंड हाफ में धसल गए थे वो लोग, लेकिन इस बार शुरुआत अच्छी की है एज यूजुअल।
हम्म।
तो एक टॉप ऑफ द टेबल का जो क्लैश है बहुत ही माउथ वाटरिंग है।
टॉप ऑफ द टेबल और दोनों टीम्स के टॉप ऑर्डर पर नजर डालें तो कॉन्ट्रास्टिंग फॉर्च्यून्स रहे हैं। केकेआर के लिए लास्ट ईयर ओपनर्स तो कभी वो तय ही नहीं कर सके थे। आई थिंक आठ ओपनिंग पार्टनरशिप्स यूज हुए थे, लेकिन इस सीजन अब तक या तो नारायण फायर करते हैं या पिछले मैच में Phil Salt, जो कि सबसे बड़ी चेंज है इस टीम में।
हाँ जी हाँ, एक तो Phil Salt ऑब्वियसली उन्होंने गुरबाज के ऊपर प्रेफर किया उस उनको, क्योंकि गुरबाज लास्ट सीजन इतना बुरा परफॉर्मेंस नहीं किया था, बट Phil Salt जो कि मैं खुद भी थोड़ा सरप्राइज था क्योंकि रिप्लेसमेंट प्लेयर आए थे जेसन रॉय के लिए और उनको प्रेफरेंस दिया गया और उन्होंने कमाल की शुरुआत दी है उनको। आई मीन अटैकिंग प्लेयर है ये सब हम जानते हैं, लेकिन जिस तरह से खेल रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने ipl शुरुआत की है इस साल, धमाकेदार शुरुआत की है। नारायण अगेन थोड़ा सा सरप्राइजिंग है क्योंकि लास्ट सीज़न भी उनको ऑन एंड ऑफ इस्तेमाल किया गया था, कुछ मैचों में इस्तेमाल किया था, फिर भी वो नंबर सात आठ पर भी खेलते रहे। बट आई थिंक वो थोड़ा सा गंभीर का इफेक्ट मुझे नज़र आ रहा है कि वो कंटिन्यूटी और you know they have stuck with Sunil Narine और Phil Salt के साथ में ज़्यादा इस बार हमको चेंजेस देखने नहीं मिले। और एक एक चीज़ अच्छी भी होती है, जब आपकी टीम जीत रही होती है, आपके प्लेयर्स परफॉर्म कर रहे होते हैं, तो आपको ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जब आप हारते हो तब आप थोड़े से बदलाव की तरफ देखते हो, तो उनके लिए ये चीज़ अच्छी रही है कि जीत रहे हैं और वो स्टेबल कॉम्बिनेशन उनका खेल रहा है जो उनके लिए वर्क कर रहा है।
वहीं दूसरी ओर राजस्थान रॉयल्स मैचेस तो लगातार जीत रहे हैं, लेकिन ओपनर्स जॉस बटलर ने एक आरसीबी के खिलाफ शतक जड़ा है, लेकिन उसके अलावा जायसवाल और बटलर के बल्ले से रन नहीं आए। आप एज अ टीम इसको एज अ पॉजिटिव देखेंगे कि हमारे दो सबसे इंपॉर्टेंट जो बल्लेबाज हैं वो फायर नहीं कर रहे हैं और तब भी हम मैच जीते जा रहे हैं?
बिल्कुल आई I mean mean, अगर वो दोनों चल पड़े तो मुझे लगता है आरआर के लिए और भी बढ़िया साइंस है। बट ये सीज़न ऑब्वियसली वो पॉजिटिव रहा है रियान पराग जिस तरह से उन्होंने खेला है, Sanju Samson थोड़े से बदले हुए Sanju Samson नज़र आए कि जिस तरह से उन्होंने ज़िम्मेदारी ली है, वो जो you know regular एक कंसिस्टेंसी उन्होंने दिखाई है एज अ बैट्समैन, वो एक you know good change नज़र आया है। बट आई थिंक कि बड़े स्कोर और जायसवाल के मुझे लगता है अराउंड द कॉर्नर है, क्योंकि वो अब जो शुरुआत उन्होंने की थी उससे मुझे लग रहा है कि थोड़ा बेहतर खेलते नज़र आ रहे हैं। और ऐसा मतलब लग रहा है मुझे कि एक बड़ा स्कोर अराउंड द कॉर्नर है। जॉस बटलर उन्होंने शतक बनाया हुआ है, पिछला मैच मिस किया इंजरी के थ्रू, बट अगेन ये दोनों चल पड़े हैं। आपके रियान पराग फॉर्म में है, Sanju Samson रन बना रहे हैं, हेटमायर ने पिछला मैच जिताया, रोवमैन पावेल भी है उनके पास, तो आई मीन थोड़ा सा अगेन नो वंडर कि ये team top of the table है।
अब बॉलिंग अटैक्स पर रुख करें तो केकेआर रविवार को उन्होंने जीत दर्ज की थी लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ, जहां पे गेंदबाजी काबिल तारीफ थी सर, क्योंकि लखनऊ जैसे बैटिंग लाइनअप को 160 161 तक रोकना, पर वो दिन का मुकाबला था। अब जब वो शाम को खेलेंगे, डू यू एक्सपेक्ट कि सिमिलर बॉलिंग कॉम्बिनेशन रहेगी?
मुझे लगता है कि कॉम्बिनेशन शायद यही होगी। ऑब्वियसली वो डिपेंड करता है पहले बैटिंग पहले बॉलिंग पे, बट शायद वही कॉम्बिनेशन होगा। हर्षित राणा का रिटर्न थोड़ा सा बोल्स्टर करता है उनका अटैक, क्योंकि वो जिस तरह से उनका फॉर्म रहा है, जिस तरह से उन्होंने डेथ में बॉलिंग की है, अगेन मिचेल स्टार्क का फॉर्म वापस आया है, उन्होंने विकेटें ली है। Sunil Narine तो मतलब कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, रन दे ही नहीं रहे बिल्कुल। ये दूसरा मैच ऐसा गया है जिसमें उन्होंने ना बाउंड्री खाई ना सिक्स खाई। तो all in all I mean अच्छी टीम लग रही है, कुछ ज़्यादा मुझे लगता नहीं है कि चेंजेस नज़र आ रहे हैं। अगर हम बैकअप की भी बात करें तो उनके पास अनुकूल रॉय का एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, left arm spin allrounder. Suyash Sharma जो है लेग स्पिनर है, तो वो डिपेंड करता है कि वो पहले बॉलिंग कर रहे हैं या बाद में कर रहे हैं, तो मतलब अच्छे खासे विकल्प उनके पास हैं।
राजस्थान की ओर अगर देखें तो पिछले मैच में काफ़ी चेंजेस थे, क्योंकि अश्विन इंजर्ड थे, साथ में उसके पहले से ही नांड्रे बर्गर और संदीप शर्मा के बगैर रहे हैं वो। बट डू यू थिंक अभी जो बॉलिंग ऑप्शंस हैं, कुलदीप सेन ने वापसी की है, ये अटैक ठीक है अगर if those other players are missing कुछ और मैचेस के लिए?
I think Kuldeep Sen ने बुरा परफॉर्मेंस नहीं किया you know barring that nineteen over जहाँ पे वो हार गए थे। uh, मुझे लगता है कि उन्होंने उनको जो अपॉर्चुनिटीज़ मिली है उन्होंने अच्छी गति में बॉलिंग की है विकटें ली है तो you know एक अच्छे विकल्प हैं इसमें कोई दो राय नहीं बट I am sure उनकी नज़र नांद्रे बर्गर पे होगी कि वो लेफ़्ट आर्म एंगल वो 145 150 की गति और जिस तरह से उन्होंने गेंदबाजी की है संदीप शर्मा भी मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं उन पे भी उनकी नज़र रहेगी क्योंकि वो डेथ यू नो स्पेशलिस्ट की तरह बॉलिंग कर रहे हैं। तो I am sure ये दोनों गेंदबाज अगर फिट होते हैं तो शायद ये पहला ऑप्शन हो सकते हैं। और ऑब्वियसली अश्विन अगर आते हैं तो अगेन वो वो अटैक बहुत ही स्ट्रांग हो जाता है। प्लस अश्विन वो थोड़ा से एज अ फ्लोटर भी बैटिंग करते हैं कि अगर पहले एक दो विकेटें जल्दी चली गई तो वो उस तरह से आके फिर वो हिटमायर और जो दूसरे बल्लेबाज है उनको रोक सकते हैं ध्रुव जुरेल को। तो आई थिंक यू नो अगर सारे फिट हो तो अगेन ये टीम uh, की जो स्ट्रेंथ है uh, वो बहुत बढ़िया है।
तनुष कोटियान से ओपनिंग कराने का जो एक्सपेरिमेंट था वो अब ख़त्म हो जाना चाहिए।
आई थिंक अगर अश्विन आते हैं मैं वही सोच रहा हूँ कि अगर जॉस बटलर अगर वापस आएँगे तब तो ऑब्वियसली वो बात ख़त्म ही हो जाती है। बट अगर अनफॉर्चुनेटली अगर वो नहीं होते हैं तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग मूव है। क्योंकि वो उनका गेम ही नहीं है ऑब्वियसली क्योंकि ना ओपन किया है कभी और आप ipl में उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हो। और मुझे लगता है कि शायद ये थोड़ा सा यशस्वी जायसवाल पे भी प्रेशर डालता है कि अगर आपको सामने से बाउंड्रीज नहीं मिलते, आपको रन नहीं मिलते तो आप नहीं चाहते कि यशस्वी जायसवाल वो प्रेशर फील करे। तो आई मीन राजस्थान तो चाहेगा कि जॉस बटलर और रवि रवि अश्विन फिट हो जाए ताकि उनका वो कॉम्बिनेशन फिर से खेले। तो आई एम श्योर कि तनुष कोटियन का शायद वो I mean I am happy for him कि उनको एक गेम मिला। अनफॉर्चुनेटली बॉलिंग करने नहीं मिली। बट आई थिंक जो अपॉर्चुनिटी मिली आई डोंट थिंक कि उन्होंने इतना बुरा काम किया।
चलिए फाइनल सवाल प्रिडिक्शन दोनों टेबल टॉपर्स का मुकाबला किसका पड़ रहा भारी है आपके हिसाब से?
मुझे ऐसा लगता है के के आर का। के के आर एट होम थोड़ा सा फोर्स है। हालाँकि ज़्यादा बहुत डिफरेंस नहीं है इस टीम में, दोनों ही टीमें बहुत स्ट्रांग है। बट थोड़ा सा होम कंडीशंस का एडवांटेज, थोड़ा सा फॉर्म, मुझे लगता है कि के के आर.
अब तक दो में से दो जीते हैं अपने घर के मैदान पर KKR ने। अगर फिर से जीत दर्ज की तो वो चले जाएँगे straight to the top of the table.